हेलो दोस्तों, welcome my YouTube channel option trading technical analysis में आप सबका स्वागत है। तो दोस्तों, अगर आप हमारे डेली एनालिसिस को फॉलो करते होंगे तो आज आप लोगों ने अच्छा खासा प्रॉफिट कमाया होगा। तो चलिए देखते हैं कल एक्सपायरी के दिन बैंक निफ्टी और निफ्टी में कैसा कामकाज हो सकती है। तो देखिए दोस्तों, हम पहले देखेंगे बैंक निफ्टी और उसके बाद देखेंगे निफ्टी। तो आप लोग देख सकते हैं निफ्टी बैंक का चार्ट है ये, आप लोग देख सकते हैं आज का जो मार्केट रहा पूरा का पूरा जो है साइडवेज रहा। ये रेंज बाउंड मार्केट है। ऐसे मार्केट के अंदर हमें ट्रेड को अवॉइड करना चाहिए, ना कि हमें ट्रेड लेना चाहिए। ऐसे मार्केट के अंदर हम ट्रैप होते हैं और जो प्रीमियम होता है हमारा डीके हो जाता है इस मार्केट के अंदर। ठीक है दोस्तों, तो सबसे बड़ा जो होता है लॉस वो हमारा प्रीमियम डीके के वजह से ही लॉसेस होता है। तो आप लोग देख सकते हैं पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे हैं हम। आज जो कैंडल लास्ट में जो फॉर्मेशन हुआ है, यहाँ पे एक पॉज कैंडल का फॉर्मेशन हुआ है, जिसे हम हैंगिंग मैन कैंडल के नाम से भी जानते हैं। तो कहीं ना कहीं मुझे लग रहा है जो चौवालीस हज़ार एक सौ पचास का जो लेवल है कल के दिन जो है इसके ऊपर ही बैंक निफ्टी जो है गैप अप ओपनिंग होनी चाहिए और यहाँ पर जो है यहाँ पे बायर को एक्टिव कराया जाएगा और उसके बाद जो है तगड़ी सेलिंग हो सकती है। ठीक है दोस्तों, ऐसा अनुमान लगाना है मेरा, जो मेरा प्रेडिक्शन है ये श्योर नहीं होता है मार्केट के अंदर कभी भी जो ऐसा होगा ही। हम एक प्रेडिक्शन करते हैं इसके अंदर और होना ना होना ये तो मार्केट के ऊपर डिपेंड है। हम मार्केट के साथ चलेंगे, हम मार्केट के अगेंस्ट नहीं चलेंगे कभी भी। तो चलिए अब बैंक निफ्टी का वन डे का चार्ट लगाते हैं ताकि हमें यहाँ पे पता लग सके मार्केट का डायरेक्शन क्या है, बैंक निफ्टी का डायरेक्शन क्या है। तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे एक इंडिसीजन कैंडल का फॉर्मेशन हुआ है, जो कि हमें इससे अनुमान ये लगाया जा सकता है जो कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कल के दिन जो है तगड़ी सेलिंग आ सकती है, कम से कम 400 से लेके 500 पॉइंट तक का सेलिंग आ सकती है बैंक निफ्टी के अंदर, मुझे ऐसा लगता है। ठीक है दोस्तों, ये कोई 100% श्योर नहीं है। देखिए बाइंग अगर होगी तो कहीं ना कहीं सेलिंग तो होना ही है ना दोस्तों। अगर जिन्होंने बाई किया है तो उनको तो सेल करना ही है। तो कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लग रहा है जो कल के दिन तगड़ी जो है पुट के अंदर कमाई हो सकती है। ठीक है, मेरा अनुमान लगाना है। तो चलिए अब हम देखते हैं इंट्राडे के बेस पे कौन-कौन सा लेवल निकल के आ रहा है बैंक निफ्टी के अंदर, तो हम देखेंगे। तो देखिए दोस्तों, हम पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे आ चुके हैं। अब देखिए हमें क्या करना है, अब हमें कॉल कब लेना है और पुट कब लेना है, वो सारी चीज़ें आप देखेंगे। तो देखिए दोस्तों, अगर इस लेवल के ऊपर कल के दिन बैंक निफ्टी ओपनिंग होती है, यानी कि गैप अप ओपनिंग होती है, यहाँ पे आप लोग लेवल देख सकते हैं चौवालीस हज़ार एक सौ पचपन का लेवल है। ठीक है दोस्तों, तो हमें यहाँ पे वेट करना है। कौन से लेवल तक वेट करना है वो मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। ये देखिए चौवालीस हज़ार दो सौ तक हमें वेट करना है। ठीक है, ये एक साइकोलॉजी का लेवल है और कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लग रहा है इस लेवल पे रजिस्टेंस लिया जाएगा। ये जो लेवल है चौवालीस हज़ार दो सौ का, इस लेवल पे रजिस्टेंस लिया जा सकता है और यहाँ पे जो है बायर एक्टिव होंगे और उसके बाद जो है तगड़ी सेलिंग हो सकती है। जो स्मार्ट मनी होंगे वो यहाँ पे बायर को एक्टिव कराएंगे, उनको ये लगेगा जो यहाँ पे जो है अब इस लेवल को ब्रेकआउट कर दिया है तो कॉल की एंट्री बनवाएंगे और उसके बाद जो है तगड़ी सेलिंग वहाँ से हो सकती है। अगर आप लोगों ने हमारा स्टॉप लॉस हंटिंग वाला वीडियो नहीं देखा है तो जा कर के देख सकते हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा और आई बटन पे भी मिल जाएगा। तो आप लोग उस वीडियो को जरूर देखें ताकि आप लोगों को जो है नॉलेज मिलेगा। तो देखिए यहाँ पे बायर को एक्टिव कराया जाएगा, ये लेवल साइकोलॉजी का लेवल है चवालीस हज़ार दो सौ का, और उसके बाद जो है तगड़ी सेलिंग आ सकती है बैंक निफ्टी के अंदर। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे हमें कॉल बाय नहीं करना है, कॉल को अवॉइड करना है कल के दिन। आप लोग मार्केट के अंदर ज़्यादातर इसी कारण लॉस करते हो, कॉल के पीछे लग जाते हो या पुट के पीछे लग जाते हो, ठीक है ना। आप लोग न्यूट्रल नहीं चलते हो, न्यूट्रल अगर चलोगे तो मार्केट के अंदर लॉस नहीं करोगे, ठीक है। तो अब कौन कौन से लेवल निकल कर आ रहे हैं, अगर कल के दिन अगर सपोज करिए कल के दिन अगर गैप अप खुलती है बैंक निफ्टी, सपोज करिए इस लेवल पे खुलती है और ऐसा मुझे लगता है कल के दिन जो है गैप अप ही ओपन होगी बैंक निफ्टी, ठीक है। तो हमें यहाँ पे कॉल नहीं बाय करना है, हमें यहाँ पे वेट करना है, नौ पंद्रह से लेकर के नौ तीस तक वेट करना है। जब एक ये साइकोलॉजी का लेवल को टच कर देगा और यहाँ पे रजिस्टेंस लिया जाएगा, आप लोग इस लेवल को मार्क कर लीजिएगा, इस लेवल से रजिस्टेंस लिया जाएगा और यहाँ पे अच्छा खासा आप लोग को पुट की अपॉर्चुनिटी मिलेगी। वो कौन सी लेवल होगी, वो होगी लेवल चवालीस हज़ार एक सौ छप्पन का लेवल। जब इस लेवल को नौ पंद्रह से लेकर के नौ तीस तक जब इसको ब्रेकडाउन कर देगा तब यहाँ पे आप लोग पुट की एंट्री बनाएं। और टारगेट जो हमारा पहला टारगेट होगा वो होगा, आप लोग को लेवल दिखा देता हूँ ताकि आप लोग को लेवल पता लग जाए। ये होगा हमारा पहला टारगेट, आप लोग देख सकते हैं ये होगा हमारा पहला टारगेट चौवालीस हज़ार अस्सी का। दूसरा टारगेट की बात करें तो दूसरा टारगेट भी आप लोग जो है देख सकते हैं, ये दूसरा टारगेट है, ये हमारा दूसरा टारगेट होगा तैंतालीस हज़ार नौ सौ अस्सी का। और तीसरा टारगेट की बात करें तो तीसरा टारगेट हमारा ये लास्ट टारगेट होगा पुट साइड की तरफ, ठीक है दोस्तों, तैंतालीस हज़ार आठ सौ चौवन का, ठीक है दोस्तों। हम तीन टारगेट के लिए जाएंगे अगर कल के दिन bank Nifty gap up opening होती है तब, ठीक है दोस्तों। सपोज करिए अगर कल के दिन बैंक निफ्टी कम से कम डेढ़ सौ से लेकर दो सौ पॉइंट का गैप डाउन खुलती है, वो कौन से लेवल पे, तैंतालीस हज़ार आठ सौ पचास के ऊपर अगर खुलती है तो हमें यहाँ पे तुरंत पुट नहीं बाई करना है, यहाँ पे तो पुट बिल्कुल भी बाई नहीं करना है, ठीक है दोस्तों। हमें क्या करना है, जब इस लेवल को, ये जो लेवल है तैंतालीस हज़ार आठ सौ पचास का लेवल, जब इस लेवल को ब्रेकडाउन कर जाएगी तो हमें वेट करना है इस लेवल का। आप लोग को लेवल दिखा देता हूँ ताकि जो है आप लोग को सारी चीज़ें पता लग जाए। ये लेवल का वेट करना है। जब इस लेवल पे कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लग रहा है इस लेवल पे सपोर्ट लिया जाएगा, ये जो लेवल है तैंतालीस हज़ार सात सौ अड़तीस का, यहाँ पे सपोर्ट लिया जाएगा, आप लोगों को अच्छा खासा अपॉर्चुनिटी मिलेगा यहाँ पे कॉल बाय करने का। तो पहला टारगेट जो आप लोगों का होगा वो होगा तैंतालीस हज़ार आठ सौ पचास का, दूसरा टारगेट होगा आपका तैंतालीस हज़ार नौ सौ अस्सी का टारगेट होगा। आप लोग दो टारगेट के लिए कॉल साइड की तरफ बैंक निफ्टी के अंदर कल के दिन जा सकते हैं।
जब गैप डाउन खुलनी चाहिए तब आप जा सकते हैं। यहाँ पे इस लेवल का वेट करना है आप लोगों को। यहाँ पे पुट की एंट्री आप लोग को नहीं बनाना है, क्योंकि यहाँ पे पुट की एंट्री बनाना आप लोगों के लिए रिस्की होगा। तो यहाँ पे जो है ना कॉल ना पुट कुछ भी नहीं बनाना है, इस लेवल का वेट करना है जब गैप डाउन खुलेगी तब। अगर गैप अप खुलेगी तो आप लोगों को इस लेवल का वेट करना है, चौवालीस हज़ार एक सौ पचास का लेवल का वेट करना है। जब इस लेवल को ब्रेकडाउन कर देगा तब आप पुट की एंट्री बनाए। सपोज करिए अगर कल के दिन लिटिल बिट गैप अप या लिटिल बिट गैप डाउन खुलती है पचास से लेके साठ पॉइंट तक, तब इस केस के अंदर आप लोगों को ना कॉल ना पुट दोनों एंट्री नहीं बनाना है, आप लोग नोट कर लीजिए। आशा करता हूँ सारी चीज़ें आप लोगों को समझ में आ चुकी होगी। तो चलिए आप देखते हैं निफ्टी का क्या हालचाल है और कल के दिन कैसा कामकाज करने वाली है। तो चलिए दोस्तों चलते हैं अब हम निफ्टी के चार्ट पे। तो देखिए दोस्तों अब हम निफ्टी के चार्ट पे आ चुके हैं। तो देखिए दोस्तों निफ्टी भी आज के दिन जो है पूरा का पूरा जो है ट्रैप किया है, कॉल और पुट दोनों ही ट्रैप हुए हैं आज के दिन। तो आज के दिन ना निफ्टी ना बैंक निफ्टी किसी में भी ट्रेड करने लायक नहीं था, पूरा का पूरा टाइम पास किया है बैंक निफ्टी और निफ्टी दोनों ही। अब निफ्टी के अंदर कौन कौन सा लेवल निकल के आ रहा है वो हम देखते हैं। पहले लगाते हैं हम वन डे का चार्ट ताकि हमें यहाँ पे क्लियर पता लग सके। तो आप लोग देख सकते हैं निफ्टी का भी देखिए यहाँ पे जो है इनडिसीजन कैंडल का फॉर्मेशन हुआ है, जिसे हम एवनिंग स्टार भी कह सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो मुझे ऐसा लग रहा है कहीं ना कहीं निफ्टी के अंदर भी तगड़ी सेलिंग आ सकती है। कल के दिन 200 से लेकर 300 पॉइंट का सेलिंग आ सकती है। हम एक प्रेडिक्शन करते हैं दोस्तों, यहाँ पे 100% ये श्योर नहीं होता है जो ऐसा होगा ही। ठीक है, हम एक प्रेडिक्शन करते हैं, एक अनुमान लगाते हैं ऐसा हो सकता है। ठीक है दोस्तों, तो आप लोग देख सकते हैं अगर बाइंग होगी तो सेलिंग जरूर होगी। तो चलिए अब हम इंट्राडे के बेस पे कौन-कौन सा लेवल निकल के आ रहा है कल के दिन ट्रेड करने के लिए। चलिए अब हम पाँच मिनट का टाइम फ्रेम लगाते हैं यहाँ पे। तो आप लोग देख सकते हैं पाँच मिनट का टाइम फ्रेम हमने लगा दिया है। अब देखिए अब हमें क्या करना है। देखिए अगर कल के दिन सपोज करिए निफ्टी अगर गैप अप ओपनिंग होती है कौन से लेवल पे, इस लेवल पे। अगर इस लेवल पे अगर कल के दिन ओपनिंग लेती है निफ्टी, ये जो लेवल है अट्ठारह हज़ार सात सौ एक साइकोलॉजी का लेवल है, इस लेवल पे हमें वेट करना है। कहाँ तक वेट करना है वो मैं आप लोगों को है जो क्लियर दिखा देता हूँ। ये देखिए इस लेवल तक हमें वेट करना है। ये जो लेवल है आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे आप लोग को जो है कॉल की एंट्री बिल्कुल नहीं बनाना है, इस लेवल तक आप लोगों को वेट करना है। आप लोग देख सकते हैं अट्ठारह हज़ार सात सौ तेईस का लेवल, अगर इस लेवल पे ओपनिंग होती है, ये दोनों लेवल में से किसी भी लेवल पे अगर ओपनिंग होती है अट्ठारह हज़ार छः सौ पचानवे या अट्ठारह हज़ार सात सौ तेईस, एक साइकोलॉजी का लेवल है अट्ठारह हज़ार सात सौ का, अगर इस लेवल पे ओपनिंग होती है तो आप लोगों को कॉल बिल्कुल नहीं बनाना है यहाँ पे एंट्री, क्योंकि अगर आप लोग यहाँ पे कॉल की एंट्री बनाएंगे तो आप लोग ट्रैप हो सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे कॉल की एंट्री नहीं बनाना है। जब इस लेवल को अगर यहाँ पे ओपनिंग होती है अट्ठारह हज़ार सात सौ तेईस के ऊपर अगर ओपनिंग होती है, जब इस लेवल को ब्रेकडाउन कर देगा अट्ठारह हज़ार छः सौ को, तब आप लोग यहाँ पे पुट की एंट्री बनाएं। वो कौन सा टाइम होगा, नौ बज के पैंतीस मिनट का टाइम होगा। यहाँ पे आप लोग जो है पुट की एंट्री बनाएं तो आप लोग का जो पहला टारगेट होगा वो होगा आप लोगों का पहला टारगेट ये वाला लेवल होगा, जो लेवल है अट्ठारह हज़ार छः सौ पचास का। मैं मार्क करके दे देता हूँ ताकि आप लोग जो है इसका स्क्रीनशॉट मार सकें। ये हमारा पहला टारगेट होगा पुट की एंट्री के लिए, ठीक है दोस्तों, अट्ठारह हज़ार छः सौ पचास का होगा, ठीक है दोस्तों, ध्यान रखिएगा अट्ठारह हज़ार छः सौ पचास का पहला टारगेट होगा। दूसरा टारगेट की बात करें पुट साइड की तरफ निफ्टी के अंदर, वो होगा हमारा ये दूसरा टारगेट होगा ये वाला लेवल सीधा, क्योंकि यहाँ पे गैप भी आप लोग देख सकते हैं अठारह हज़ार छः सौ का एक साइकोलॉजी का लेवल है। दो टारगेट के लिए हम जा सकते हैं अगर कल के दिन निफ्टी गैप अप ओपनिंग होती है तब, ठीक है दोस्तों। अब सपोज करिए कल के दिन अगर गैप डाउन खुलती है, कौन सी लेवल होगी, वो लेवल होगी ये वाला। मैं आप लोगों को लेवल दिखा देता हूँ ताकि आप लोग जो है अपने चार्ट के अंदर मार्क कर सकें। ये वाला लेवल है। अगर कल के दिन निफ्टी अगर इस लेवल पे ओपनिंग लेती है, गैप डाउन ओपनिंग होती है, तो हमें यहाँ पे वेट करना है। कितना देर वेट करना है, पंद्रह मिनट, नौ पंद्रह से लेकर नौ तीस तक हमें यहाँ पे वेट करना है। जब यहाँ पे पंद्रह मिनट का कैंडल सस्टेन कर जाएगी तब हम यहाँ पे पुट नहीं बाय करेंगे, कॉल बाय करेंगे। और पहला टारगेट जो होगा हमारा ये वाला लेवल होगा, आप लोग लेवल देख सकते हैं, ये वाला लेवल होगा। पहला टारगेट हमारा होगा अठारह हज़ार छः सौ बत्तीस का। दूसरा टारगेट की बात करें तो दूसरा टारगेट हमारा ये वाला लेवल होगा, ये वाला लेवल आप लोग नोट कर लीजिएगा अट्ठारह हज़ार छः सौ सत्तर का, ठीक है दोस्तों। ये दो टारगेट के लिए हम कॉल साइड की तरफ जा सकते हैं अगर कल के दिन निफ्टी गैप डाउन खुलती है, वो इस लेवल पे अट्ठारह हज़ार पाँच सौ नब्बे के ऊपर, ठीक है दोस्तों। आशा करता हूँ सारी चीज़ें आप लोगों को समझ में आ गई होंगी। सपोज करिए एक चीज़ आप लोगों को और बता देना चाहता हूँ, सपोज करिए अगर कल के दिन लिटिल बिट गैप अप या फिर लिटिल बिट गैप डाउन अगर कल के दिन निफ्टी खुलती है तो हमें क्या करना है, ये जो रेंज है इस रेंज के अंदर ना हमें कॉल बाय करना है। अठारह हज़ार छः सौ तीस से लेकर के अठारह हज़ार छः सौ पचानवे तक ये पूरा का पूरा कल के दिन ट्रैप जोन हो सकता है, आप लोग ट्रैप में फंस सकते हैं। तो कॉल या पुट के पोजीशन ना बनाए इस रेंज के अंदर, जब तक या तो ऊपर की ओर ब्रेकआउट करेगा, वो भी कौन सा लेवल होगा, ये वाला अठारह हज़ार सात सौ तेईस, ठीक है। राउंड अप में अठारह हज़ार सात सौ बीस को जब ब्रेकआउट करेगा तब हम यहाँ पे कॉल की एंट्री बनाएंगे, जब लिटिल बिट गैप अप या गैप डाउन होती है उस केस के अंदर, ठीक है। और या फिर इस लेवल को ब्रेकडाउन करेगी, अठारह हज़ार छः सौ बत्तीस के लेवल को ब्रेकडाउन करेगी, तब हम यहाँ पे पुट की एंट्री बनाएंगे, ठीक है दोस्तों। तो चलिए, अगर आप लोग हमारे चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक तो एक बनता है, लाइक जरूर करें, बेल आइकन के ऑल पे जरूर क्लिक कर लें ताकि हमारे आने वाले वीडियो आप तक पहले पहुंचे। अगर अभी तक आप लोगों ने मेरा Telegram चैनल नहीं ज्वाइन किया हुआ तो जाकर के ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और प्लस आप लोगों को अबाउट सेक्शन में भी मिल जाएगा। तो तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।